आचार संहिता खत्म होने के साथ ही Jharkhand सरकार वर्किंग मोड में आ गई है और लगातार नई नई योजनाओं की जो है वो घोषणा हो रहा है। साथ ही अब सरकार ने 200 यूनिट फ्री देने की घोषणा की है। साथ ही 25 साल की वैसी महिलाएं जो कि विधवा हैं उनके लिए भी जो है पेंशन की घोषणा कर दी गई है। इस तमाम मुद्दों को लेकर हम बात करेंगे Jharkhand मुक्ति मोर्चा के प्रवक्ता tanuj khatri से। तनुज जी, आप लोगों ने बहुत सारी योजनाओं की जो है पहले शिलान्यास किया है, अब नई नई घोषणाएं जो है वो की जा रही है। अब मुख्यमंत्री champai soren ने कहा है कि 200 यूनिट बिजली जो फ्री है वो दिया जाएगा। साथ ही 25 साल की जो महिलाएं हैं और उन्हें भी कहीं ना कहीं जो है अब वृद्धा पेंशन जिस तरह से मिलता था पेंशन उन्हें भी दिया है। क्या धरातल पर उतरेगा और कब तक ये लागू हो पाएगा?
देखिए, ये सभी चीज़ें पहले से धरातल पर हैं। माननीय पूर्व मुख्यमंत्री और हमारे नेता hemant soren जी की ये सोच थी और उन्होंने ही सर्वप्रथम अपने कार्यकाल में 100 यूनिट बिजली Jharkhand वासियों को, राज्यवासियों को देने का ऐलान किया था और वो उन्हें मिल भी रही थी। उसी को आगे बढ़ाते हुए champai soren जी की सरकार ने 125 यूनिट उसको किया और अब ऐतिहासिक निर्णय हुआ है, 200 यूनिट की जो बिजली का बिल वो नहीं आएगा अब। तो इससे सीधा फायदा पहुंचने जा रहा है गरीब जनता को, आम लोगों को, मिडिल क्लास के लोगों को, लोअर मिडिल क्लास के लोगों को। जब बिजली का बिल नहीं आएगा ना तो सुकून मिलता है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के लोग जो घरों से निकलते नहीं हैं, जो बंद एसी के कमरे में बैठ करके बयान देते हैं, कहां से चल रही है एसी? बिजली है तभी तो आप एसी का मजा लेकर के बयान दे रहे हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। हम और आप अभी कहां बात कर रहे हैं? धूप छत, छत है हमारे ऊपर? नहीं है। लेकिन ये झूठे लोग, ये मक्कार लोग, जब सरकार अच्छा काम करती है, जब वो सरकार के द्वारा किए गए काम सीधे घर तक पहुंचता है, लोगों के, आम जनों के घर तक पहुंचता है। पूछिए जाकर के लोगों से, जब 100 यूनिट तक की बिजली माफ थी, बिल आता था 0 रुपया, तो क्या किसको सुकून मिलता था? राज्यवासियों को मिलता था। आज 200 यूनिट होगा तो किसको लाभ मिलेगा? इसका लाभ भारतीय जनता पार्टी के, के लोग भी लेंगे अपने घरों पर।
वो तो कह रहे हैं कि 200 यूनिट दीजिए, 1000 यूनिट दीजिए, कोई फायदा नहीं, बिजली नहीं, शहर में बिजली नहीं मिल रही है।
अरे क्या, अरे वो, वो लोग, वो लोग कैसे बिजली नहीं है? बिजली है तभी तो वो बात कर रहे हैं। एसी चल रही है उनके कार्यालय में, कहां से बयानबाजी कर रहे हैं? आप लोग तो गए थे ना, अरे बाइट लेने गए थे तो लाइट थी ना।
बोल रहे आठ आठ घंटा बिजली नहीं आता।
ये झूठे लोग हैं, डरे हुए हैं ऐसी योजनाओं से कि सीधे जनता तक ये योजनाएं पहुंच रही हैं। इनके पास कोई एजेंडा है? एक मुख्य, पूर्व मुख्यमंत्री, आदिवासी मुख्यमंत्री को इन्होंने जेल में भेज दिया झूठे आरोपों में, और उनके द्वारा जो प्लान बनाया गया था Jharkhand के विकास के लिए, जो एंड लोगों तक पहुंचेगा, अंतिम पायदान के व्यक्ति तक पहुंचेगा, जब वो चीजें हो रही हैं तो पेट में दर्द तो होगा, अभी और दर्द होगा पेट में, अभी इंतजार कीजिए, अभी इनकी गर्मी और बढ़ने जा रही है।
पहले ये भी कहा जा रहा है कि बहुत सारे जो घोषणा थे मैनिफेस्टो में jmm के, ये कहा गया था कि युवाओं को पाँच लाख रोजगार देंगे, बेरोजगारी भत्ता देंगे, उस समय तो दिए नहीं। अब जब सरकार का अंतिम समय है तब इस तरह की जो है घोषणा फिर से की जा रही है।
देखिए, सब कुछ देने का काम किया, नौकरी भी देने का काम किया, लेकिन उसको अड़ंगा लगाने का काम किसने किया? भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने किया। और अब जब मौका है, जब सरकार देने जा रही है, तो आपको क्यों तकलीफ हो रही है? युवाओं को उनका हक मिलना चाहिए, उनको नौकरियां मिल रही हैं, jpsc jssc कंडक्ट हो रहे हैं। तो भारतीय जनता पार्टी तो वैसे लोग थे, इनकी सरकार थी जिन्होंने पांच साल में एक भी jpsc नहीं करवा पाए थे, एक jpsc नहीं करवा पाए थे ये लोग। और देखिए सरकार ने किस तरीके से लड़ी लगा दी। निश्चित रूप से कुछ विलंब हुआ आचार संहिता के वजह से और भारतीय जनता पार्टी के कुचक्र के कारण कुछ विलंब जरूर हुआ। इन्होंने केंद्रीय एजेंसियों को लगाने का काम किया कि Jharkhand का बेटा hemant soren नौकरियां बांट रहा है तो इनका पेट में दर्द हो रहा है तो एजेंसी लगाते थे। हम देंगे, क्योंकि ये सरकार ही युवाओं की थी, ये सरकार ही गरीबों की थी, ये सरकार ही झारखंडियों की थी, तो उनके लिए तो काम करेगी ना, इसमें हर्जा क्या है?
अच्छा, मंत्रिमंडल का विस्तार होगा क्या? अभी एक मंत्री पद जो है खाली है आलमगीर आलम के इस्तीफे के बाद।
देखिए, आपको जानकारी होनी चाहिए, मंत्रिमंडल की जहां तक जो आपका प्रश्न है, ये मुख्यमंत्री का विशेषाधिकार होता है।
आप लोग पार्टी में कोई चर्चा हुई?
पार्टी में यही चर्चा है और बड़ी चर्चा है कि किस प्रकार से झारखंडियों को उनका हक मिले और हम उसके लिए काम करना चाह रहे हैं।
एक आखिरी सवाल, kalpana soren जी को लेकर भी सवाल खड़ा हो रहा है कि वो भी मंत्रिमंडल में शामिल हो सकती हैं।
देखिए, पार्टी ने, कार्यकर्ताओं ने उन्हें स्टार प्रचारक बनाया और उन्होंने स्टार प्रचारक की भूमिका सभी इंडिया गठबंधन के प्रत्याशियों के लिए जिस प्रकार से निभाने का काम किया है, रिजल्ट पांच सीटें लोकसभा की आप सबके सामने है। पार्टी ने उन्हें, कार्यकर्ताओं ने उन्हें, उनसे गुजारिश की कि वो गांडे विधानसभा का चुनाव लड़े, तो उन्होंने गांडे विधानसभा का चुनाव लड़ा बतौर स्टार प्रचारक इंडिया गठबंधन के Jharkhand मुक्ति मोर्चा के होते हुए, और वहां से ऐतिहासिक जीत हासिल की। वहां की जनता का प्यार, स्नेह उन्हें मिला। तो जनता तय करती है, लोग और नेता कुछ नहीं तय करते हैं, कार्यकर्ता तय करते हैं, पार्टी तय करती है।
मतलब जनता चाहेगी तो हो सकता है।
जनता ही तो सब कुछ चाहती है, आप और हम तय करने वाले कोई नहीं होते हैं।
जनता ने जिता के भेज दिया है।
देखिए, ये भारतीय जनता पार्टी नहीं है ना कि एक ही चेहरा रहेगा। आज हार गए, एक लाख पचास हजार वोट से जीते हैं प्रधानमंत्री जी, इसको काटिएगा मत, चलने दीजिएगा। अगर आप चौथा स्तंभ है तो इसको चलने दीजिएगा, औरों की हिम्मत नहीं होती है तो चर्चा नहीं हो रही है। अरे हारते हारते तो जीते हैं, एक लाख सत्तर हजार, एक लाख से ऊपर, डेढ़ लाख से ऊपर वोट से Jharkhand के पांचों प्रत्याशी जीते हैं इंडिया गठबंधन के। तो कौन हुआ बड़ा नेता? Jharkhand के लोग बड़े नेता निकल कर गए हैं लोकसभा में। प्रधानमंत्री जी कितने से जीते हैं? डेढ़ लाख से प्रधानमंत्री जीतता है। पूछिए जाकर के एसी में बैठे हैं जो भारतीय जनता पार्टी के लोग उनसे।
वो तो ये भी कह रहे हैं कि kalpana soren जो है मुख्यमंत्री का चेहरा होंगी, champai soren हट जाएंगे।
अरे उनको जो कहना है कहने दीजिए, उनकी बात को Jharkhand की जनता सीरियसली नहीं लेती है। कौन उनके पास नेता है आज? बाबूलाल मरांडी जी उनके नेता थे, क्या स्थिति हुई? पांचों की पांचों ट्राइबल सीट में करारी हार, एक लाख सत्तर हजार, एक लाख साठ हजार, एक लाख अड़तालीस हजार के मार्जिन से हार हुई है। इनके पास तो नेता ही नहीं है, ये क्या बात करेंगे?
तो ये थे हमारे साथ tanuj khatri, Jharkhand Mukti Morcha के प्रवक्ता, जो कि तमाम सवालों का जवाब दे रहे थे और वो कह रहे थे कि किस तरह से सरकार जो है वो काम कर रही है और तमाम जो योजनाएं हैं वो धरातल पर उतरी हुई है और अभी भी बहुत सारी योजनाएं हैं जो कि आने वाले समय में धरातल पर दिखेगी। और सरकार ने जो नई घोषणा की है 200 यूनिट फ्री बिजली देने का, वो भी जो है वो लोगों तक आने वाले समय दिखने लगा। और भारतीय जनता पार्टी की जो भी आरोप थे उसका भी उन्होंने तमाम जितने सवाल थे उसका जवाब दिया है। न्यूज़ बाइस्कोप के लिए कैमरा पर्सन तापस के साथ नीरज कुमार, रांची।
एमिटी यूनिवर्सिटी का पटना और रांची कैंपस पिछले कई सालों से लगातार शिक्षा के क्षेत्र में अनमैच्ड एक्सीलेंस प्रदान कर रही है। यूनिवर्सिटी रिसर्च और इनोवेशन और के कल्चर को बढ़ावा देती है और यही कारण है कि यहाँ के शिक्षकों और छात्रों ने मिलकर अब तक 1000 से ज्यादा रिसर्च पेपर और 100 से ज्यादा पेटेंट फाइल किए हैं। 26 से अधिक पेटेंट पब्लिश्ड हुए हैं और 3 पेटेंट ग्रांट भी हो चुके हैं। और यही नहीं, यहाँ के फैकल्टीज और स्टूडेंट्स 100 से अधिक किताबें पब्लिश भी कर चुके हैं। यूनिवर्सिटी के दोनों ही कैंपस में स्टूडेंट्स को कॉर्पोरेट प्लेसमेंट प्रोसेस को क्रैक करने के लिए ट्रेनिंग दी जाती है और इसलिए एमिटी यूनिवर्सिटी अपनी स्थापना से ही देश विदेश के कई जानी मानी मल्टीनेशनल कंपनीज जैसे अमेजॉन, एक्सेंचर, जेपी मॉर्गन और JPT, TCS, Wipro, ITC, Federal Bank, Hindustan Unilever जैसे 180 रेप्यूटेड कंपनीज के लिए रिक्रूटमेंट की प्रेफर्ड चॉइस बन गया है। यही वजह है कि आयुष कुमार को जेपीटी कंपनी लिमिटेड में 24 लाख, जान निशार अख्तर को अमेजॉन से 30 लाख और देव नरूला को ह्यूमन होल्डिंग कंपनी लिमिटेड से 44 लाख पचास हजार का पैकेज मिला है। वहीं सुमन गुप्ता को पालो ऑल्टो में मिले सैंतालीस लाख के हाईएस्ट पैकेजेस से यूनिवर्सिटी ने Bihar और Jharkhand में एक नया रिकॉर्ड कायम किया है। नए अनुभव, जोश और उमंग का बेजोड़ संगम है छोटा नागपुर वाटर किंगडम। यहाँ आपको पुल पार्टी से लेकर वाटर वेब का होगा एकदम नया अनुभव। सबसे ज्यादा स्लाइड वाला राज्य का पहला वाटर पार्क का नाम है छोटा नागपुर वाटर किंगडम। तो परिवार के साथ आए रातू फन कैसल के पास स्थित छोटा नागपुर वाटर किंगडम।